पर मेरी तो सरकारी नोकरी लग गई है मैं भी मजाखी कर रहा हूँ अरे रितिस भाई मैंने सुना तुमारे घर में हो जाया था हाँ भाई आया तो था क्या बोला उसने बोला तुमारे घर में भूत का साया है लेकिन यहर मैंने पूरा घर चान मारा ना उसका साया मिला ना बलाओज कम से कम पाँच लाग तो मिलेगा ना किसे इसके बाप से तू जानते हैं इसके बाप वो तो वो तो वो तो इसकी मा जानती होगी ना तुमा कोन में इसकी अरे बो तो इससे पूछ लेंगे ये कॉन है इससे तो बो जानते होगे ना वो कॉन इसके माबाब ये कॉन है जाने बगा किसके बाद अरे अखिल भाई क्या कर रहा है वहीं जो तू नहीं कर सकता क्या सेटिंग से बाफ अलो गड़ा माई लव यू सोरी मेरा बोइफरेंड हैगा आप घर जाएए भाईया क्या कर रही है आप चल गर कू लेकिन आपको नहीं थपड़ को मारा तेरा भाईया हूं मैं आपको बोलाले भाईया यह मता तरह बोईफरेंड को नहीं ज्यादा एठीचूट मत दिखा पूलों में तुमने मुझे प् खुब्सूरत होना गुणा है तो तुम विल्कुल बे गुणा हो तो तुम ऐसे बात ही कर रही हो आपको आपको दो दूंकर आपको आपको दूंसे बात करेंगे है अरे माया क्या हुआ क्या सोच रही हो अरे यार जिंदिगी चार दिन क्या है और मैं बाइस साल के हो गई हूँ तो क्या हूँ कहीं में अमर तो नहीं हो गई है अरे अखिल हाँ पास रुप्या उधार दे यार वह जरूरत में दे तो दूंगा लेकिन वापस कब करेगी जब तुक बोलेगा ठीक है यह ले लादे क्या बोलो कल तुमने मेरे सेली को मेसेज किया था अरे वह गलती से हो गया था गलती से आलग्यू को मेसेज चला जाएगा जाके बोल देना अपने सेली को कि अगर वो मेरी नहीं हुई तो मैं उसे किसी का नहीं होने दूंगा अगर वो तेरी हो गई तो तू सब के होने देगा क्या तुसला यह दुफ का खतम नहीं होता भे सुबह जी जुगा मैसेज आया अच्छा साली आदी घरवाली होती है मैंने भी मैसेज कर दिये बीस अजार रुपर ट्रांसफर कर दो शॉपिंग के लिए जाना है मिचे तब इसे ना तो उनको कोई मैसेज आया ना मेरा कोई मैसेज डिलीवर हुआ है व्लोक मार दिया दि भी मतने नहीं हों सबसे ज्याधा बारिष कहां के गरती है कहां करता है तुमने देखता है तुम्हें पर ही हरकत कब पहले साऀ ना करो तुम नखरे की बात करती हो मैं तो तुम्हें भी उठा लूंगा बावु डर्पोखोते वो लोग जो ओनलाइन नहीं आते अरे जिगरा चाहिए जिगरा ताइम बर्बाद करने के लिए कि अगरे तो पहले मैं एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल देती तो मिझे सब लोगा के सुना जाते थे लेकिन अब मैं दोनों कानों से सुनकर बर अबर मुझे निकालती हूं अब जाले कोई नेरे मुझ भी लग जाए सुनो तेरे अकाउंट में कितने पैशे हैं पापा एकाउंट में पंद्रा लाग अब ममें एकाउंट में दस लाग अच्छा हलो 25 राख रुपिया दो और अपने बेटा को लेके जाओ क्यों रहे हैं भाई आज रोड़ पर मुझे दस का नोट मिला चली इसका फिप्टी फिप्टी कर लेते हैं लेकिन ये तो दस का है कौन सा सब्सक्राइब पढ़ी थी नहीं बता सकती प्रैबिट है हमारे यहां कि मौसम का यह हाल है कि कपड़ा धोते ही सूख जाता है और पहनते ही भीग जाता है पहले मैं पागल था फिर मेरी लाइब में एक समझदार दोस्त आया अब हम दोनों पागल हैं मुझे उपर वाले ने दुनिया देखने के लिए धर्ती पे भेजा है लेकिन मैं सिर्फ तुमें ही देखना चाहता हूँ बावू ए सुन क्या तुम मुझे अपनी गल्फन बनावी कि नहीं बात कुछ समझ ना आई चमे का हम ले पाई जो लाखों में एक होते न वो तो आप ही हो कौन मैं अरे नाई मैं तो करोड़ों में एक हूँ योड़ मेरा और आपका क्याशना देना मैं अपने दोस्त को रखुंगा कावू और मेरा दोस्त दोस्त नहीं मेरा बच्चा है घुंगरू बावू अपने दोस्त को रखूंगा काबू और मेरा दोस्त दोस्त नहीं मेरा बच्चा है घुंगरू बाबू अपने दोस्त को रखूंगा काबू और मेरा दोस्त दोस्त नहीं मेरा बच्चा है घुंगरू बाबू गो लावी सारी आरी लाल उलाजीव एसें दिल देखते हैं किसके ज्याधा दिल आते वोड़े सपूर्य holiness महरारू के खुश करके तीन तरीका देखा कैसे देखाता तो महरारू भी या मेरे मेसेज का रिपलाई ना करके तुम बर्तन धोने चली जाती हो ऐसा क्यूं करती हो बाबू लोगों ने मुझसे पूछा कि तुम करते क्या हो तो मैंने भी कह दिया मैं अपने बाबू जे प्यार करता हूँ बाबू तुम घर से बाहर मत निकलना बाहर बहुत धूप है तुम काली हो जाओगी बाबू बाबू मुझे कभी धोका मत देना हो सके तो टाइम टू टाइम पपी देना मैं आ रहा हूँ तुम्हारे दिल में बाबू झाल एकाल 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 जो एकाल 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 एका